स्वागत है आप सभी का फिर एक दफा Cric Crak पर लेकर आए हैं आपके लिए एक और ऐसा वीडियो जहां पर चर्चा करेंगे आज हम India A और Australia A के बीच में जो टेस्ट श्रृंखला खेली जा रही है उसके बारे में। पहले टेस्ट में सात विकेट से मात मिली थी इंडियन टीम को और इंडियन टीम कुछ खासा परफॉर्म नहीं कर पाई थी, तो अब जरूर यहाँ पर वापसी करने का प्रयास करेगी और ऑस्ट्रेलियन टीम पे हावी होने का प्रयास करेगी। पहले मुकाबले में तो ज़्यादा अच्छा रहा नहीं, यादें अच्छी रही नहीं, लेकिन इंडियन टीम ज़रूर यहाँ पर जो वापसी करते हुए नजर आ सकती है, because बहुत ही टैलेंटेड प्लेयर्स आपको नजर आ रहे हैं यहाँ पर India A की टीम में और बहुत ही उभरते हुए सितारे भी नजर आ रहे हैं। तो चलिए बात करते हैं यहाँ पर इस मुकाबले के बारे में, शुरुआत करते हैं इस मुकाबले की। देखिए पिच की बात करें, पहले दो दिन आपको बहुत स्विंग मिलने वाली है, फिर उसके बाद स्पिन को हल्की फुल्की हेल्प मिलने वाली है, लेकिन बहुत ज्यादा स्पिन को हेल्प नहीं है इस मैदान पे, तो तेज गेंदबाजों पर ज्यादा फोकस रखिएगा। एट the same time बल्लेबाजी के लिए भी अच्छी है पिच, तो बल्ले से भी रन यहाँ पर बनते हुए नजर आएंगे, तो बल्लेबाजों पर भी फोकस कीजिएगा। चलिए यहाँ पर अब आगे बढ़ते हैं और टीम बनाने की शुरुआत करते हैं। उससे पहले आपको बताना चाहूंगा कि आप टेलीग्राम पे भी जुड़ सकते हैं। ऐसा दिखता है हमारा टेलीग्राम चैनल, अभी मैं आपको स्क्रीन पे दिखा देता हूं कि कैसा दिखता है हमारा टेलीग्राम चैनल, जहां पर आपको फ्री ऑफ कॉस्ट टीमें मिल जाती हैं, don ka punt मिल जाता है, अपडेट्स मिल जाती हैं, क्रिकेट रिलेटेड बातें मिल जाती हैं, don ka punt लगातार आपको मिलता है। तो ज़रूर यहाँ पर जुड़िएगा हमारे टेलीग्राम चैनल पे, देख सकते हैं कि कितना बेहतर ये चैनल है हमारा और फ्री ऑफ कॉस्ट आपको टीम मिलती है, कभी भी कोई भी चार्ज नहीं किया जाता है। और लिंक जो है हमारे टेलीग्राम चैनल का इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। कमेंट्स में जो है आप लिंक पे क्लिक करेंगे, फिर ज्वाइन का बटन दिख जाएगा, आप ज्वाइन कर सकते हैं। बहरहाल चलिए अब यहाँ पर टीम बनाने की शुरुआत करते हैं। ईशान किशन जरूर एक इनिंग फ्लॉप, लेकिन दूसरे इनिंग में रन आए थे बल्ले से इनके और इसलिए मैं इनको बैक करना चाहूंगा। काबिलियत है, बढ़िया करेंगे। जोशुआ फिलिपी को भी बैक कर लेते हैं, अच्छे विकल्प हैं, बढ़िया काम करते हुए नजर आ सकते हैं। पहला मुकाबला हालांकि बहुत अल्टीमेट नहीं गया, लेकिन is a very good player, तो बैक कर सकते हैं। दोनों ही विकेट कीपर बैटर को अभी के लिए हमने रख लिया, लेकिन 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 अगर जरूरत पड़ी तो हम फिलिपी को ड्रॉप करके और किसी पे नजर रखेंगे, अगर जरूरत पड़ी। अभी के लिए फिलहाल लग रहा है कि रख लेते हैं। आते हैं बल्लेबाजों में। बल्लेबाजों में देखो सबसे पहले साई sudarshan, sudarshan के अच्छे दर्शन होने वाले हैं। पहले मैच में वीसी दिया था आपको और बोला था कि भाई बहुत अच्छे फॉर्म में चल रहा है, अभी घरेलू क्रिकेट में बहुत सारे रन्स बरसा कर आया है, तो फिर इस खिलाड़ी को निगाहों में रखो और इस खिलाड़ी को टीम में रखो और बढ़िया काम करके गया, तो इसको जरूर यहाँ पर बैक कर लेंगे। साई sudarshan शतक लगा कर गए और बढ़िया यहाँ पर परफॉर्मेंस करते हुए नजर आए। देवदत्त पडिक्कल अट्ठासी की पारी इन the second inning, लाजवाब काम करते हुए नजर आया था ये लेफ्ट हैंडेड बल्लेबाज, और ये दोनों ही बल्लेबाज काफी बेहतर फॉर्म में नजर आए हैं in the Ranji trophy. And अब यहां पर जो है Australia A के अगेंस्ट भी, तो मैं फिर से बैक करना चाहूंगा इन दोनों को। Marcus Harris is also a very good batter from Australia, तो इनके ऊपर भी फोकस किया जा सकता है। और मैं साथ में यहां पर टीम में बैक करना चाहता हूं ruturaj गायकवाड़ को भी। ruturaj गायकवाड़ एक और यहां पर नाम जिसके ऊपर फोकस किया जा सकता है। पिछला मुकाबला फ्लॉप गया, दोनों ही इनिंग में फ्लॉप गए, एक इनिंग में खाता नहीं खुला, एक इनिंग में पांच रन, लेकिन एक ऐसा प्लेयर है जो टेक्निकली साउंड है और कप्तानी की जिम्मेदारी भी है, तो हो सकता है कि यहां पर अब परफॉर्म करते हुए नजर आए, because consistent है, अच्छा प्लेयर है। इसके अलावा केएल राहुल आपको दिख रहे स्क्वाड में, जी हाँ, इनको भेजा गया है यहाँ पर India A के साथ शिरकत करने के लिए और साथ देने के लिए। तो फिर के एल राहुल पक्का खेलते हुए नजर आ जाएंगे और अगर आप बैक करना चाहें तो कर सकते हैं। मुझे भी लगता है कि रख लेना चाहिए because अगर खेलते हैं भाई साहब तो के एल राहुल में क्लास है और मेन टीम के लिए भी खेल चुके हैं, बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस है, तो अच्छा कर जाएंगे, तो इनको रख लेते हैं। आते हैं ऑलराउंडर में, Beau Webster must have player है, जरूर यहाँ पर रखे टीम में क्योंकि काबिलियत भी है और उस काबिलियत को प्रदर्शन में तब्दील करने की काबिलियत भी है, तो इनको जरूर यहाँ पर बैक कर लेंगे ब्यू वेबस्टर। साथ में मैक्सविनी, देखिए बहुत कमाल का प्लेयर लगता है मुझे यहाँ पर नाथन मैक्सविनी, और आपने wbbl में भी देखा है ऑलराउंड परफॉर्मेंस करते रहते हैं लगातार, यहाँ पर जो है इनकी परफॉर्मेंसेज आती हैं और अभी भी पहले मुकाबले के दरमियान भी लगातार अच्छा काम कर रहे थे, तो इनको भी बैक कर लेंगे। नीतीश कुमार रेड्डी मुझे बहुत ज़्यादा खास नहीं लगे पहले मैच में, गेंदबाजी भी बहुत ज़्यादा नहीं मिली, बल्ले से भी बहुत ज़्यादा अच्छे ले में नहीं नजर आया। हालांकि he is a very good player but in the T twenty format, in test थोड़ा सा हिले हुए नजर आ रहे तो मैं छोड़ के चल रहा हूँ। कूपर कनॉली भी मुझे बहुत ज़्यादा अच्छे नहीं लग रहे, ये भी ओडीआई और टी ट्वेंटी के बड़े अच्छे प्लेयर है, थोड़ा सा वक्त लगेगा टेस्ट क्रिकेट को अडॉप्ट करने में। बाकी चलते गेंदबाजी की तरफ, मुकेश कुमार पहली इनिंग छह विकेट लेकर गए थे, कमाल की यहाँ पर गेंदबाजी करते हुए नजर आए थे मुकेश कुमार, तो इनको तो बैक कर ही लो, एक कंसिस्टेंट प्लेयर, एक लगातार यहां पर विकेट लेने वाला प्लेयर। हालांकि सेकंड इनिंग बहुत ज्यादा अच्छा नहीं गया क्योंकि सात विकेट से जीती गई थी ऑस्ट्रेलिया, तो तीन ही विकेट गिरे थे, उसमें भी एक I think ले गए थे, लेकिन पहली इनिंग में छह wicket Mukesh Kumar is the very good fast bowler for India. इसके अलावा ओनेल को बैक कर लेंगे, इन्होंने भी बहुत ही बढ़िया काम करके दिखाया था। टॉड मर्फी भी मुझे रखना है, तो किसको ड्रॉप करें? ये बल्लेबाजी में फिर के एल राहुल को ड्रॉप करना पड़ेगा, माफी चाहूंगा, लेकिन अगर आप चाहें तो बैक कर सकते हैं, आपकी मर्जी है। अगर आपको के एल राहुल ज़्यादा अच्छे लग रहे तो रख सकते हैं। मुझे टॉड मर्फी ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं because Todd Murphy के पास विकेट लेने की एबिलिटी है और एक ऐसा स्पिनर जो कि बहुत ज़्यादा गेंदबाजी करता हुआ नजर आ सकता है ऑस्ट्रेलिया से, क्योंकि ये क्वालिटी लेकर आते हैं अपनी गेंदबाजी में। तो फिर मुझे लग रहा है कि यस टॉड मर्फी ज़्यादा यहाँ पर अच्छे विकल्प हो जाएंगे। चलिए कप्तान वाइस कप्तान बना लेते हैं। कप्तान के तौर पर मुझे ऐसा लग रहा है कि यहाँ पर साई sudarshan के अलावा भी देखना चाहिए। देखिए पहले मैच में मैंने ही वीसी दिया था, लेकिन अभी मुझे लग रहा है कि साई sudarshan के अलावा भी किसी को देखते हैं because पहले मैच में रन आए थे, तो अभी यहाँ पर टीम जो है तैयारियां करके आएंगी और ऑफकोर्स यहाँ पर इन पे आ, मतलब पता नहीं कितने कंसिस्टेंट रह पाएंगे। हालांकि is a very consistent player in domestic cricket, लेकिन फिर भी मैं अभी के लिए भरोसा नहीं करना चाहूंगा। मुझे लग रहा है कि यहाँ पर कुछ और नामों पर नजर रखी जा सकती है। मुकेश कुमार एक अच्छे पंट लग रहे हैं मुझे, कहाँ गए मुकेश कुमार? ये रहे। कप्तान बनाते हैं मुकेश कुमार को। I know कि थोड़ा सा रिस्की विकल्प है, लेकिन भाई ये रिस्क काम आ जाएगा और मैं यहाँ पर बड़ा पंट लेने के लिए तैयार हूँ। इनको मैं कप्तान बना रहा हूँ और ruturaj गायकवाड़ को मैं वीसी बना रहा हूँ। I know पहले मैच में फ्लॉप गए थे, लेकिन फिर भी मैं बैक करना चाहूंगा इनको एज अ वीसी। अच्छा लग रहा है ये नाम। देखिए पहले मैच में मैंने बैक नहीं किया था ruturaj गायकवाड़ को और कप्तान जो है आपको ब्यू वेबस्टर दिया था। मैं एक्चुअली मैं भूल गया हूँ यहाँ पर, नहीं आ, मैंने I think Michael Neser पे काफ़ी बात की थी, लेकिन वो खेले ही नहीं थे। अभी भी खेलते हैं तो रख लेना, is a very good allrounder. In fact सबसे ज़्यादा अच्छी गेंदबाजी लगती है मुझे, हालांकि ऑलराउंडर टीम कहती है तो मैं मान लेता हूँ, बल्लेबाजी मुझे अच्छी नहीं लगती उनकी। लेकिन फिलहाल यहाँ पे वापस टॉपिक पे आते हैं। Mukesh Kumar will be captain and Ruturaj Gaikwad will be vice कप्तान। अगर आपको थोड़ा सा चेंज करना है, सेफ जाना है, if you want to be safe then Sai Sudarshan, Devdutt Padikkal, McSweeney, ये दो तीन नाम है, ब्यू वेबस्टर, ये दो तीन नाम है जो कि आपके लिए सेफ विकल्प होंगे। रिस्क लेना है, of course Mukesh Kumar is a very good option for captain, Todd Murphy is very good option for captain vice captain. And इसके अलावा आप रिस्क ले सकते हैं ईशान किशन पे जो कि डिफरेंशियल पिक हो जाएंगे और फॉर्म बड़ा अच्छा था अभी गुच्ची बुच्ची बाबा इस टूर्नामेंट में शतक मारा, रणजी में ट्रॉफी शतक मारा, आई थिंक विजय में भी, विजय हजारे ट्रॉफी में भी शतक मार कर आए। तो तीन शतक ये घरेलू क्रिकेट से मार के आए हैं और अंदर वो आग अभी भी है कि इंडियन टीम से मुझे ड्रॉप क्यों किया गया और मुझे क्यों वापसी नहीं मिल रही है। तो हो सकता है कि ईशान का एक कुछ कमाल का यहाँ पर परफॉर्मेंस आ जाए। तो ये कुछ अपडेट्स आपके लिए थी। अब मुझे इजाजत दीजिए, फिर मुलाकात होगी बहुत जल्द। तब तक के लिए आप हमारे टेलीग्राम पे जुड़ जाइएगा, लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन और इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, बने रहिए टीम Cric Crak के साथ। This is Chandu Don signing off, thank you.